नमस्कार आप देख रहे हैं News 24 First Express और मैं हूँ आपके साथ मानविठापूर शुरुवात करते हैं आज की खास कप्रों से और यहां से सदर कोतवाली छेतर के कश्वा खानपूर निवासी एक महला ने परिवारिक पिवात के चलते पती को मारपीट की अजानी कारोप लगाया है गंबी रूप से घायल अधेड को संयोक्ति के साले में भरती कराया गया जहां से सर में गंबीर चोटे होने के चलते डॉक्टरों ने प्रात्विक उपचार के बाद उसे रहाफर कर दिया है वहीं सूचना पाकर पुलिस मौके पर पहुँच गई थी सदर गोतवाली छेतर के कश्वा खानपु निवासी सलाउदीन पोतर शेर खान अपनी पत्नी वा बच्चों के साथ घर पर थे उसी द्वारा नुसी के परवार के कुछ लोग आये और जमीनी विवाद के चलते उन पर धारदार हत्यार से हमला कर दिया हमला करते हैं उनकी पत्नी वा उनके बच्चे उन्हें बचाने आये तो दवंगों के द्वारा उसकी भी मार पीट कर दी गई है सोर गुल के आवाज शुनकर आस पडोस के लोग आ गए बस इस पर दवंग वहां से फरार हो गया घायल को सयोक्ति के साले में भरती कराये गया है खटना की जानकारी से लाउद्दीन की पत्नी के द्वारा कोतवाली पुलिस को दी गई है सूचना पाकर पहुंची पुलिस ने महला से पूच्टाच की तदक घायल को डॉक्ट्री परिक्षन कराया घायल की पत्नी ने जानकारी दी है कि 6 वर्स पूर्व उसके मकान की वसीयत हो चुकी है जबकि उसके परवार वाले स्थान को हड़पना चाते हैं मैला ने बताया कि वह घर पर थे इसी दौरण वह जोग आ गए और धारदार हत्यार से उसके पती को उपर सर सर से बार कर दिया जिससे कि वह गंबी रूप से घायल हो गए हैं इसलिए उसे भी पीजी आई रेफर किया जा रहा है तो वहीं घटना की जाच परताल करने पर पुलिस जुटी हुई है क्या बादी है किसे मारे जेड ने मारे तो लगे तीन और देन किया क्या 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 नाम था तो नसीम कि जेड का नाम तारिक नाम तो दीन नाम किया कि अचयरी थे नाम नाम है कि पिता जी कि नाव चेर खान हुआह भारे यह कि इसके घरवाले हैं इंगे टारिक उब पीजहुई है कि स driven आज की खबरों में बस इतना ही देखते रहे है रियोस 24 फस्ट एक्सप्रेस नमस्कार